हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल ये स्ट्रेंडिंग फैसन में गाईज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगे कि लेडिस पैंट प्लाजो में पोकेट यानि जेव लगाने का आसान तरीका चलिए स्टार्ट करते हैं कर देखे गाईज मैंने एक पैंट प्लाजो की कुटिंग पहले से की हुई है अब हमें जहां पर पोकेट लगाना है वहां पर मार्क कर लेते हैं ये देखे गाईज इस साइड में हमें ऊपर से तो इंच बेल्ट का छोड़ कर साथ इंच पर मार्क करना है ये देखिए हम मार्क लगा लेते हैं दोनों पोकेट की कटिंग करेंगे ये देखिए ये कपड़ा मैंने डबल करके लिया है अब इसे ऐसे मोड लेंगे और ये हमारी पोकेट का मेजरमेंट है लेंथ बारा है और टोप वाइड सिक्स है बोटम वाइड सेवन इंच है अब हम लेंथ का निसान लगा लेंगे जो की बारा इंच है इसमें हमने एक इंच मार्जन किया है ग्यारा कम्पलीट है और एक इंच का मार्जन है टोटल बारा इंच पर मार्ग करेंगे से ही हम नीचे से साथ इंच पर मार्ग करेंगे और उपर से छे इंच पर मार्ग करेंगे और ऐसे मिला देंगे और यहां से हम एक इंच पर गोलाई देंगे और इसको कट कर लेंगे ये देखिए गईज हमारी दोनों पोकेट कट कर तयार हो गई है अब हम इसे सिलाई करेंगे अब हम इस आसन को अच्छे से यहां से स्टिच कर लेंगे ये देखिए हमने जो पोकेट के लिए ये साथ इंस का लगाया था का ऊपर तोरा छोड़ करें आब हम इस पोकेट लगाएंगे अब हम इस पोकेट को थोड़ा थोड़ा कट कर लेते हैं कि अब हम इस पोकेट को ऐसे रखेंगे ऐसे और जहां पर हमने यह कट किया था यहां से हम सिलाई लगाएंगे और एक पैर का मार्जन देते हुए यहां तक सिलाई करेंगे कि अब हम यहां से कट कर देंगे थोड़ा थोड़ा अब हम इसको ऐसे पलट देंगे अब हम इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे ऐसे नाखुन से अब हम एक पैर का मार्जन देते हुए इसको अच्छे से यहां से स्टिच कर लेंगे देखे हमने यह सिलाई लगा ली है अब हम इसको ऐसे खोल लेते हैं और जो यह वाला यह वाला फोल्ड वाला साइड है इसको हम ऐसे पकड़ लेंगे और पकड़के अब इसको हम ऐसे कर लेंगे अब इस पर हमने यहां से सिलाई लगाना है यहां तक अब इसको हम सीधा करते हैं और इसको अच्छे से कोर्नर को निकाल लेते हैं और फिर से इसके उपर अच्छे से सिलाई लगा देते हैं अब हमने यह सिलाई लगा ली है अब हम इसको ऐसे करके ऐसे पकड़ लेंगे और ऐसे बंद कर देंगे इसको और अब यह जो है इसको और इसको ऐसे सिलाई लगाएंगे अब हमने यह सिलाई यहां तक लगानी है जेब पर नहीं लगाना है इसको ऐसे कर देना और इसको यहां से सिलाई लगाना है और फिर इसको यह वाला और यह वाला जेब का पूरा बंद कर देना यहां तक यह वाला यहां से सिलाई लगा करना नीचे से देखिए ये वाला पोकेट हमारा कम्प्लीट हो गया है अब हम इस साइड भी ऐसे ही लगा लेंगे देखिए ये पोकेट वाला है ये पोकेट हमने कम्प्लीट कर ली है अब इसको ये सीधे वाला है ये भी सीधे वाला इससा है फ्रंट साइड का ये फ्रंट साइड को अब हम इसको ऐसे चोड़ेंगे यह जो है इसको अंदर की साइड कर देंगे और इस पर शिलाए लगाएंगे, ये और ये दोनों शिलाए लगाएंगे और फोकेट को अंदर की तरफ नईचे पर लिए, चलिए शिलाए लगाएंगे अगर हम इसको पूरे को सिलाई कर देंगे यहां तक नीचे तक देखे गाईज हमने यह दोनों साइड से जोड लिया है और यह पोकेट लगाया है और गाईज मैं बता दूँ आपको यह पोकेट जो लगाना है यह फ्रंट साइड वाले उस पे लगाना है अगरे बाद गाईज हम यहां से एक बारिक टाका लगाएंगे बारिक सिलाई करके और इस पोकेट को इस साइड करके यहां से और यह जो अंदर का यह फ्रंट साइड की तरफ ही मोड देंगे एसे और पूरे में नीचे तक हम बारिक सिलाई लगादें देखिए हमारी दोनों पोकेटे पंपलिट हो गई है यह कुछ इस तरह से दिखेगा देखे गाईज यह कितने अच्छे से हमारी पोकेट लग चुकी है दोनों थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो लाइक और सबस्क्राइक करना ना भिलाए